कि सब्सक्राइब करिया है फैस्ट डी चैनल को बेल आइकन को प्रेस की जिए लेटेस्ट वीडियो अपडेट सबसे फ़रे पाने के लिए हैं शूलो दूस्तों के फिर्शें आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने शैनल हाई-फाइ स्टेडी पे या लेट बूटी सी सचातुर समस्टर प्रइक्षा 2016 में जो चातुर समस्टर का तो गया पर पूछा गया था फैन पर पर चुस्चा कि यहां पर चुकि है पर हमारा पूरा पच्चास नमबर होता है और इसमें आपको 25 नमबर अनिवार रूप से लाने ही लाने होते हैं समय आपका 2 घंटे का होता है यह सारी जो basic जानकरिया है वो मैं हर paper जो भी solve करवाता हूँ मैं आपको सभी को पहली बता देता हूँ चुकि वहाँ पर आपको शमय की बचत करके और अपने paper पर पूरा का पूरा जो है concentrate रहना है लिखना आपको start कर देना है समय बहुत ही ज़्यादा मुल्लिवान होता है अब बात करते हैं यहाँ पर की note यहाँ पर एक दिया रहेगा कि सभी प्रशन करना निवारया प्रत hits पर नीधारत ऐनकर प्रशन के सम्मुख दिए गये हैं डूसरा नम्बर इस पत्र में तीन परकार यह प्रशन यह तो मैं हर बार आपको बटाता हूँ आते लगुत्री प्रशन बहुत्री प्रशन और लगुत्रील़ प्रशन ठीक है ना यहां पर बात करते हैं दोस्तों, इनके सब्दों में लिखना है यहां से चांट के बाहर कम kilo को शंपन्य को राने के लिए आवशिय कोता है तो जैसे हम अगर अगर यह कुशन आता है तो आपको यहां पर कैसे लिखना है आपको कि उत्तर नंबर उत्तर नंबर एक और उसका क्या सही है यानि कि उत्तर नंबर एक में क्या सही है तो योजना बनाना तो आपको यहां पर लिख देना है option number d bracket में और योजना बनाना ठीक यहां पर सित्क Talking बच्चे और शमुधाय हो जाएगा दुबाई शेकर नम्बर के राइट्स बटाया थे यहां पर इस प्रेस्ट है नगबऄ सीर और इस वेडियो में आपके लिए एक:"актер यहां पर complete करेंगे और जो लगुत्री प्रश्ण होते हैं वो आपको खुद ही करना पड़ेगा ठीक है ना वो आपको खुद ही तयार करना पड़ेगा क्योंकि बाड़े कुशन होते हैं उनको आपको खुद चमजना होगा कि हाँ कैसे देखिए वहां से लगुत्री कुशन आप विस्त्री तुत्री यानि आती लगुत्री से आप लगुत्री बना सकते हो बिल्कुल बना सकते हो उसमें कोई वह नहीं है अगर आपने पढ़ा है तो बना सकते हो ठीक है ना तो मानवी प्रबंधन के घटक हैं मानवी प्रबंधन के घटक कौन-कौन से हो जाएगा विद्याले भॉण हो जाएगा पुष्टाले वो जाएगा फरनीचर हो जाएगा surprise coaching आक बेखे और भालगे सेपने heavenly दूस्त लिए घृरत आप आप मानमी प्रवंदन का बातई जाएगा। निरड़ायन प्रक्रिया होता है हमारा very most important हो जाएगा अगला कुशन आप सभी को यहाँ पर पता होने चाहिए जो बहुवी कल्पी प्रशन होते हैं वो 15 कुशन बुझे आते हैं और total कुशनों की संख्या होती है 40 ठीक है न अग total कुशनों की संख्या जो होती है वो 40 संख्य होती है अगला हमारा हो जायगा की भवन पराफट की संख्या ऑब यह उपर दो परते परiãodriven स clown हो सकता है और पंच्छा खु च्छा यह या उसके द्वारा भी हो सकता है NCIT इस्थित है Moon के आप लोग टिक लगा दो Option number C पे नहीं दिली Gram सिख्षा समित के गठन के लिए आवस्थे खे एक महिला का होना ये भी कुशन काफी बार repeat के आया previous year का कुशन है very most important कुशन है दोस्तों एक महिला का होना ठीक है ना एक महिला का होना एक महिला का होना अगले और साथ नंबर कुशन की यहां पर हम बात करते हैं जो कि हमारा दोस्तों दिया गया कि low cost, no cost वाली सिक्षन दिगम सामगरी का निर्मान किया सभी के अंग जो आठ़् पुस्त के निसलग उपलब्ध कराई झार हैं भार्स स्रकार द्वारा या पीर आपका हो जाएगा जिला बेसिक तो नमबर ble west नमबर भी हो जाएगा अंगला मारा कुशन हो जाएगा की एक कछ़ए में कुल निरधारीत बथे पस्तक के हैं कीशन का आपका है काफी बार ये आपको बताया जा चूका है winding killing 10 हो जाएगा कि प्रदेश में सन्सक्रथ बिसे का किसक्षा से प्रार्रम किया गया गच्षा 1 से गच्षा 3 से गच्षा 5 से गच्षा 6 से तो भाई 10 number का right answer क्या हो जाएगा कि कच्षा 3 से अगला हो जाएगा 11 number की समय सारडी दरसाती है समय सारडी क्या दरसाती है बच्चों की अधिगम प्रक्रिया को दरसाती है या सिक्षण की सिक्षण प्रक्रिया को या प्रधाने द्यापक के नितरत को या सभी क्रिया कलापों को तो भाई राइट एंसर क्या हो जाएगा हमारा option number D हो जाएगा सर सभी क्रिया कलापों चाहे वो सिक्षक की सिक्षन प्रक्रिया हो या बच्चों की अधिगम प्रक्रिया हो या प्रधाना ध्यापक के नित्रत खुशा भी को ये दर्जाते ठीक है आगे बात करते हैं यहाँ पर दोस्तों हम लोग कुश्यन की जो कि हमारा 12 नमबर कुश्यन कहता है कि पाठ सहिगामी क्रिया कलापों के संचालन का दाइद तो सौपना चाहिए पाठ सहिगामी क्रिया कलापों के बात हो रहे हैं यहाँ पर कि संचालन का दाइद तो जो है वो सौपना चाहिए तेरे नमबर कुश्यन हमारा यहाँ पर कहता है कि प्रतीक जनपद में कारद जिला समनवेक अधीन होते हैं जिला बिद्याले निरिक्षक के या जिला बेसिक शिक्षा धिकारी के या डायट परचारी के या फिर जिला धिकारी के तो तेरे नमबर क्या हो जाएगा जिला बेसिक शिक्षा धिकारी हमारा राइट एंसर हो जाएगा सर ऑप्शन नमबर भी राज सैक्षिक का नुसंदार परशिक्षट परशिक्षट का मुख्याले कहां पर है तो उसका मुख्याले आपका लखनों में है चार बाग से जब आप लोग निकलेंगे कैसर बाग के लिए तो वहाँ पर आपको रास्ते में मिलेगा सम्धिन ठीक है न अगला हमारा यहाँ पर और यह बहुबी कल्पी जिला असतर के सरवोज अकादमिक संस्था है डाएट है, सीमेट है, सी, इ, आर्ट है या बी आर्सी है तो वह पंदरे नम्बर का राइट अंसर हमारा क्या हो जाएगा डाएट हो जाएगा, डी डाएट हो जाएगा, ठीक है न, हमारा ऑप्शन नम्बर एके साइट चला जाएगा, डाएट का फरफॉर्म तो आपको पता ही है, ठीक है न अब यहाँ से हमारा दोस्तों सुरू होता है आतिला घुत्री वाला पोर्शन तो यहाँ पर हम लोग दोस्तों अधिला घुत्री का अपने पहला कुशन देखेंगे, जो कि हमारा कहरा कि प्रबंधन प्रकरिया के अंग कौन से है प्रबंधन प्रकरिया के अंग जो है वो कौन से है दोस्तों ठीक है न, यह आपको बताना है तो यहाँ पर पहला जो हो प्रशाशन निर्देशन और नियंत्र लार अगला सोंचला क्या होता है ती यह सब और आपका सौचाला एवं पेजल की विवस्ता यह सभी इसमें बैद्ध यह होता विद्ध्याले प्रबंधन के संसाधन के अंतरगत यह सभी आ जाते हैं ठीक है ना मानेता तभी मिलते हैं जब यह सब प्रमु गटर बताना है तो आपका इसमें आ जाएगा अध्यापग छात्रयम शम्दाए अभी बोला गया था उपर कि आपको आतिलगत्री तीस सब्दों में लिखना तो आप भाई यहां पर बता दो तीस सब्दें हाँ पर कहां से लिख देंगे ठीक है ना कॉर्णर छात्रों के ग्यान में ब्रद्धी करता है या फिर तथा साथ ही शाथ उसमें अवलोकन करने का निश्कर से निकालने के लिए या निकालने के गुड़ों का विकाश करता है लर्निंग कॉर्णर में पाठे पुस्तकों कारे पुस्तिकाओं कहानियों आदिका चलिए अगला हमारा यहां पर हो जाएगा कुशन के कक्षा दो में पढ़ाई जाने वाली पुस्तकों या पाठ पुस्तकों की संख्या का नाम बताई है ठीक है न पाठ्थ पस्तकों का नाम बताना तो यहां पर दो ही होती है भासा कलरो और बालगड़ित यह आपने पढ़ा है हमने भी पढ़ा है इसको ठीक है आप लोगों ने भी पढ़ा होगा पाठ्थ पस्तकों के विकास में किनके विंदों का विशेश रूप से ध्यान रखा जाता है तो पाठ्थ पस्तकों का विकास बच्चों के इस्था इतरान उकूल एवं रुची के अनुशार होना चाहिए और पाठ्थ पस्तक की पाठ्थ पस्तक से बच्चों में आत्म विद्यालय में कम से कम कौन कौन सी समय सारडी बनाई जाती है तो आपको पता हूने चिए आपर दो सारडी कछा नुशार और शिख्षका नुशार दो कया नुशार बनाई जाती है Ursa切 और clientी समयशार अगला हो स्वतंतर रोप से कार्य करते हैं जिस से सीखना सरल हो जाता है जिस से क्या होता है शी क्syrikhenा सरल होजाता था तथा यहा हरटने के परविर्टी को um कम करता है मतलब मतलब बत्वर रटन्त विद्या को पर जादा विश्वास रखता है तो वो अगर आप यहां पर प्रोजेट कार करवाएंगे तो वो इस विधी को भूल जाएगा इस प्रवर्टी को भूल जाएगा तो बच्चों में उत्तर दयत्तों की भावना का विकास होता है अगला हो जाएगा यहां पर हमारा कि सैक्षि निरोग रहेगा रोग उसके पास नहीं आएगा मतलब यह होता है अगला है पर हमारा कुश्यन हो जाएगा दोस्तों की शिक्ष को को अगला हमारा question हो जाएगा यहांपर कि सिक्सिकों से सम्माइदफ पंजिकाओं के नाम लिखना मैं उपपस्तित पंजिका, और कास पंजिका अध्यापक अध्यापक कि्छा अध्यापक देनननदनी और tamaद्यान भोजन पंजिका और वित्या अभिले कौन-कौन से हैं तो वित्या अभलेग आपको पता होने चाहिए कि दैनिक रोकर बही डेली कैस्ट बुग जो होती यानि खाता बही उसे कहते हैं वित्या अभलेखन अगला हो जाएगा यहां पर बी आर्सी तथा एन पी आर्सी में क्या अंतर होते हैं बी आर्सी और एन पी आर्सी में अंतर क्या होते हैं वो यहां पर आपको बताना है तो यहां पर बी आर्सी क्या होता है बी आर्सी विकास खंड अस्तर पर अस्तगित एक सैक्षिक समर्थन देने वाली अकादमिक इकाई होती है जो बेसी सिक्षा परिशत के नियंत्रण में है नियाय पंचाय संशाधन केंद्र बी आर्सी का पूरक एवं क्रियान वयन विस्तारक केंद्र जो बी आर्सी के कार्यों में उत्तर दायत्तों वह भुमिका का निर्वाहन बिज्जाल स्तर पर करता है सार भौमिकरण का आर्थ एस्पष्ट करना है तो 6 से 14 वर्स्तक के सभी बालकों के लिए सिक्षा की व्यवस्ता करना तथा उनका अनिवार रूप से नामांकन सिक्षा का सार भौमिकरण होता है ठीक है न? कहने का मतलब यहां पर है कि 6 से लेकर के 14 साल तक कोई भी बालक को बालिका हो सिक्षा की विवस्था करना तथा उनका अनिवार उसे नामांकन सिक्षा का सौरभों में कहलाता है मतलब उसका एड्मिशन होना चाहिए अगर वो 6 से लेकर के 14 वर्स तक है तो उसके बाद आपर बात आती है अपने कि परदेश के राज परियोजना कार्याले का मुख्याले कहां इस्थित होता है तो यह आपका मुख्याले लखनोव में इस्थित होता है अब यहाँ पर बात आती है दोस्तों यहाँ पर 31 से लेकर के आपके और 40 तक जितने भी मारे कुशन बनते हैं वो लग उत्तरी बनते हैं लग उत्तरी प्रस्णा मारे बनते हैं तो इन कुशनों को आप ये 10 कुशन होंगे इनको आपको डिटेल में पढ़ना है ठीक है ना उनको आपको पढ़ना पढ़ेगा और उनको आपको शमजना पड़ेगा क्योंकि यह जो है important question होते हैं लगुत्री भी चुकि आपके दो-दो number के होते हैं लेकिन mostly अगर आपने अच्छे से लिखा है तब भी आपको दो number मिलते हैं परना कोई date देता है ठीक है ना कोई date देता है तो ये वीडियो कैसा लगा आपको जरू जरू बताईएगा हार एक previous year paper हम लोग कबर करने की पूरी की पूरी कोशिस करेंगे चाहाँ वो जिस subject का हो हार एक previous paper आपके लिए लाने की पूरी कोशिस की जाएगी अभी तक बहुत सारे previous year paper जो हैं वो पिछले class में दिये गया हैं जसा कि आपको पता होने चे कौन-कनसे आपको previous paper दिया चा चुका है आपको एक हिंदी का दिया जा चुका था उसके बद आपका समाजी गधन का दिया जा चुका है सांति सिख्षा का दिया जा चुका है 2013 का और आपका समाजी विग्ञान था पशंद आया होगा इस वीडियो का लोग जाता जाता शेयर कर देना आपते दोस्त में तरों के साथ मिलते है नेक्स्ट वीडियो के साथ तब तक लिए खुशू जया हिंच जया भारत बंदे मात्रम